kanishth sahayak भर्ती से संबंधित कुछ बात कर लेते हैं। तो जैसे आप देख रहे हो, सेवा चयन आयोग, ठीक है, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग है हमारा। अभी तक के देखो जितनी जानकारी जुटाई गई अलग अलग स्रोत से, तो अभी तक यही पता चल रहा है कि इस महीने तो हमारा जो काम होना है मुश्किल ही है थोड़ा। और आगे कब होता है देखो, आगे का भी कुछ भरोसा नहीं है, क्योंकि अगर तीस तक नहीं होता है, जो कि ज़्यादातर संभावित ऐसा ही लग रहा है अभी कि तीस तारीख तक मुश्किल होगा। तीस तक नहीं होता है तो उसके बाद एक दो को फिर सैटरडे संडे है, और फिर तीन चार तीन जुलाई से फिर वीडियो परीक्षा के लिए भी बहुत कम समय रह जाएगा, है ना। तो फिर उम्मीद भी कमी है कि तीन से और नौ को तो एग्ज़ाम ही है, तो तीन से आठ के बीच भी आयो, आठ को फिर सैटरडे है, तो तीन से सात तारीख बच रही है, ठीक है। तीन से सात के बीच भी आयोग भेजता है या नहीं भेजता है। और अगर इसमें नहीं गया, देखो अभी जो मैं आपको बताऊं, मैं अपने जानकारी के हिसाब से और अपने जैसा मुझे फील हो रहा है और अनुभव के हिसाब से कि दस, मुश्किल से दस परसेंट संभावना है इस महीने आने की, ठीक है, यानी कि नहीं आने की है, मुश्किल है। और नेक्स्ट उसमें फिफ्टी परसेंट है कि जुलाई के पहले हफ्ते में आ जाए, और तब भी नहीं आती है तब ज़्यादा दिक्कत है, क्योंकि फिर वीडियो एग्ज़ाम जब होगा तो वो डेढ़ लाख से ज़्यादा स्टूडेंट हैं और फिर उनकी O M R sheet scan होगी, तो ये मान के चलो कम से कम कम से कम एक हफ़्ता तो उसमें लगना ही लगना है, है ना। कि बाकी एग्ज़ाम भी आयोग ने पाँच दिन में रिज़ल्ट दिए तो इसका भी करके पाँच छः दिन में दे ही देगा, तो एक सप्ताह उसके बाद नौ के बाद वाला एक हफ़्ता वीडियो के नाम चला जाएगा। पहले वाला भी खैर वीडियो के नाम ही जा रहा है। अब उसके बाद देखें क्या होता है क्या नहीं होता है। अब देखो जैसी लग रहा था डर वही आगे हो रहा है, ऐसी उम्मीद जग रही है कि अभी शायद अभी नहीं हो रहा है काम, है ना। अब किसी की पहचान है बेरोज़गार संगठन से तो थोड़ा फ़ोन पे उनको बोलो कि भाई वहाँ पे बात करो और संस्तुति भिजवाओ ज़रा, है ना। क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि आयोग के पास एक ही काम है, केवल उन्हें वीडियो का एग्ज़ाम कराना है, बाकी काम भी पैरेलल चल ही रहे होंगे। लेकिन आयोग हमारी भर्ती को सीरियस तो नहीं ले रहा है बिल्कुल भी, इतना तो क्लियर है कि हमारी भर्ती के समय ही सारी प्रकार की समस्या आ रही है, सब प्रकार के सिस्टम फेल हो जा रहे हैं। बाकी भर्ती में मेरे समझ में नहीं आ रहा है कि जब चार पाँच दिन में इतनी तैयारी हो जा रही है कि रिज़ल्ट आ जा रहा है। रिज़ल्ट आना के लिए भी पूरा प्रोसेस होता है, क्योंकि है ना। तो इसमें ऐसा क्या हो जा रहा है कि रिज़ल्ट में अब जब लिस्ट एडिट करनी है, जिन लोगों को अपने विभाग और उससे आपत्ति है वही तो आपको सही करनी है अब, क्योंकि वो तो पहले से निकाल दिया था आपने। अब आप पूरा ही एक साथ निकाल दो या आयोग जैसी इच्छा होगी वैसा करना चाह रहा होगा, लेकिन करो तो कुछ सही। अब कब तक संस्तुति भेजी जाएगी, फिर कब तक होगा, है ना। क्योंकि वो ज़्यादातर पहले वाले तो चले गए, अब उन्हें फ़र्क भी नहीं पड़ रहा। तो अब मान लो अभी नहीं होता है, वीडियो एग्ज़ाम तक भी नहीं होता है, वीडियो के बाद एक दो हफ्ते भी नहीं होता है, तो फिर क्या, फिर दोबारा फिर ऐसे ही बैठना पड़ेगा फिर कि भाई निकालो निकालो, जैसे हमने संवाद जारी करवाया था उस समय सब बच्चों ने बैठ के। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ऐसी स्थिति न आए, ठीक है। तो मैं वैसे तो वीडियो बनाना भी नहीं चाह रहा था ये वाला भी, क्योंकि आप सब एक तो पढ़ाई में व्यस्त होंगे और दूसरा थोड़ा सा नेगेटिव भी लगता है फिर बच्चों को, तो ऐसा ज़्यादा वो भी नहीं सोचने की बात है, क्योंकि वीडियो एग्ज़ाम तक तो आप वैसे भी व्यस्त हो ही अभी, और यही समझ लो कि इतना समय लग रहा है। लेकिन सबकी दोस्तों सिचुएशन एक जैसे नहीं है, तो अब हम जैसों को भी काफ़ी भारी पड़ रहा है। एक एक दिन अपनी प्लानिंग आदमी उसी तरीके से करता है, और ऐसी स्थिति बहुत सारों के साथ है लगभग। लेकिन क्या कर सकते हैं, ये kanishth sahayak की भर्ती कुछ इस प्रकार की हो चुकी है कि इंतज़ार ज़्यादा मिल रहा है, इसमें काम नहीं हो पा रहा है, पता नहीं क्यों। आयोग चाहता तो ये भी कर सकता था कि ठीक है भाई, हमारी रिकमेंड जो हमने संस्तुति भेजी है उसमें कमी निकली है, तो कमी तो कहीं ना कहीं आयोग की है, और हम इसको प्राथमिकता से लेके तीन दिन में पाँच दिन में भेजते हैं, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा है, क्योंकि ये उन्नीस या बीस तारीख की बात है, तो है ना, आज एक हफ्ते से लगभग ऊपर हो ही चुका है। तो देखते हैं फिर आगे अब कब तक है इंतज़ार और क्या होता है आगे। बाकी तैयारी करते रहिए अपनी, जिनका वीडियो की परीक्षा है तैयारी करते रहो, जिसका नहीं है तो वो किसी और चीज़ की तैयारी करो। अभी तो देखो, बोलते हैं ना किसी भी चीज़ का इंतज़ार थोड़ा बेकार होता है, बस जब तक कुछ नहीं होता है तो वो भी इंसान चैन से रहता है, एक जगह पे फिर फोकस रहता है, है ना। और पढ़ाई भी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब ही रहती है, ना तो कुछ वो हो पा रहा ढंग से, ना ये हो पा रहा, इधर भी ध्यान है कि कब होगा कब होगा। तो आज उतनी ज़्यादा पॉजिटिव खबरें नहीं मिल पाई जैसी उम्मीद थी कि भाई आजकल में आ जाए या तीस तक तो आ ही जाए कम से कम, है ना। क्यों ये भी पता चला कि आज भी एक का डीवी किया गया कनिष्ठ में, जो उसका छूट गया था लास्ट में, जब तिरपन बच्चों को बुलाया तो उसमें से भी एक नहीं आया था, तो उस, उनको भी आज मौका मिला। तो क्योंकि जो डीवी में नहीं आते हैं उनको फिर मौका तो आयोग देता ही है। जैसे पहले वाले में भी जो रह गए थे उनको उसके बाद हो गया था उनका भी, ठीक है।
बाकी देखो आगे क्या होता है, जल्द ही आपको कुछ पॉजिटिव खबर मिले, इसी इंतज़ार में रहते हैं। तो मैं तो इस इंतज़ार में हूँ कि वीडियो ऐसा बनाऊँ कि अब आपकी दोस्तों संस्तुति जा चुकी है और आपकी अपडेटेड लिस्ट के साथ, जिससे सभी खुश हो जाएं, है ना। और कोई भी देखो किसी को नाराज़ नहीं करना चाहता है। कई उस समय वो भी हो गए कि हम ऐसा चाह रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। सभी के साथ सभी सही होना चाहिए और सबको उसका हक मिलना चाहिए जो है। अब जो उम्मीद है तो देखो ये सही रैंक और सही विभाग और रैंक अनुसार ही दिया जाएगा। हो सकता है इसीलिए ज़्यादा समय लग रहा हो, लेकिन फिर भी इतना लगाने की ज़रूरत नहीं है। दस बारह दिन तो पर्याप्त होता है लिस्ट, क्योंकि ऑलमोस्ट तो प्रिपेयर ही थी, थोड़ा सा ही उसमें करना होगा काम। तो ये का, काफ़ी समय होता है इतना भी। अगर दो तीन व्यक्ति भी पूरे पूरे दिन काम कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से तो काफ़ी हो जाना चाहिए था। अब देखो क्या है, आयोग कि, कितना समय दे पा रहा है इसमें और कितना नहीं, ये आयोग ही जानता है क्या हो रहा है अंदर। बाकी बातें करेंगे बाद में, ठीक है। तो रात भी काफ़ी हो गई है, गुड नाइट सभी को।